आज का बिग बॉस का एपिसोड बेहद खास रहा। खास इसलिए कि अब तक का सबसे ज़्यादा पॉपुलर कॉन्टेस्टेंट आज होस्ट के जूते पहनकर आया था। और आज का एपिसोड एक धमाकेदार चौका छक्का आप जो भी कह लें वो उसने लगाया। और सलमान खान, क्या आज का एपिसोड आपने देखा? जनता को Sidharth Shukla की होस्टिंग बहुत ज़्यादा पसंद आई, इसलिए क्योंकि वो इस घर में रह चुके हैं, इस घर में बहुत ज़्यादा पॉपुलैरिटी पा चुके हैं। हाँ, सलमान खान का अपना ऑरा है, अपनी पर्सनैलिटी है, लेकिन बॉस Sidharth Shukla ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी। आज वो गजब के दिख रहे थे, जैसे उनकी एंट्री हुई धमाकेदार, जिस तरीके से उन्होंने लोगों से बातचीत की, जैसे ट्विस्ट करके सवाल पूछे, जैसे काउंटर किया, जैसे चीज़ें याद दिलाई, जैसे कंपेयर किया कि भैया इस घर में क्या होता है, और वो इतना रियलिस्टिक लगा कि Sidharth Shukla, I can see कि आपको जल्द ही कोई अच्छा सा बड़ा शो होस्ट करने मिलने वाला है, क्योंकि you deserve it. You know, आमतौर पर ऐसा होता है कि जो भी लोगों की पर्सनालिटी अच्छी होती है, टैलेंट uh, और पर्सनालिटी का एक कॉम्बो जो है नहीं मिल पाता, मगर Sidharth Shukla उनके पास कॉम्बिनेशन है एक ग्रैंड uh, पर्सनालिटी के साथ। अब पहले मुझे लगता था कि एक्टिंग थोड़ी कम करते हैं वो, नेचुरल uh, और रियल लगते हैं, मगर अब उनकी जो रियल ऑरा है वो लोगों को बहुत पसंद आ रही है। और आज उन्होंने जिस तरह से होस्ट किया, जिस तरह से उन्होंने मुद्दे निकाले, जैसे उन्होंने राहुल और एली के बारे में बात की, जैसे Nikki से बहुत सारे सवाल पूछे, अभिनव और रुबीना पर सवाल उठाए, देबोलीना की बहुत सारी बातें की, Nikki देबोलीना के मुद्दे की बात की, राखी से सवाल पूछे, भले जनता के सवाल रहे हों, मगर Sidharth Shukla ने जिस तरीके से उनको अंजाम दिया, kudos to him. I mean, I can see one big grand host coming in. वैसे आप लोगों को क्या लगा? वैसे मैंने अभी ट्विटर पे पढ़ा कि शहनाज ने भी एक पंजाबी शब्द सिरा, I just read, मैंने थोड़ी देर पहले देखा था, काफ़ी इंटरेस्टिंग सा एक वर्ड जो है वो इस्तेमाल किया सिद्धार्थ के लिए, जो मैंने जाके गूगल गूगल किया क्योंकि मुझे पंजाबी नहीं आती है। एक सेकेंड, मैं आपको वो वर्ड पढ़ के दिखाती हूँ। उन्होंने कहा, शहनाज ने कहा कि मैंने आज का एपिसोड बहुत पसंद किया, जिस तरीके से आपने अपने सारे पॉइंट रखे Sidharth Shukla, और साथ ही साथ आपने किसी को हर्ट भी नहीं किया और किसी को रोका भी नहीं अपना गेम खेलने में। That was just amazing. सिरा लाता, तो सिरा लाता का मतलब बहुत अच्छा सा कुछ होता है, हालांकि मुझे समझ में नहीं आया, मगर लोगों ने बहुत सारी बातें लिखी यहाँ पर कमेंट सेक्शन में। एनीवेज, आज के एपिसोड की बात करें तो सिद्धार्थ उसका एक बहुत ही ब्राइट प्लस पॉइंट थे। उसके साथ साथ आज जनता के सवाल लिए गए। तो ये वीकेंड का वार पूरे घर वालों को अच्छे से ग्रिल किया गया। कहाँ जहाँ मीडिया ने उनसे चुभते हुए सवाल पूछे, वहीं आज फिर जनता के सवाल आए, जनता ने सवाल ऐसे उठाए। वैसे आप लोग किस किस को पीआर कहेंगे? आज मैं सोच रही थी कि आप लोग आ, हमें पीआर कहते हैं, बाकी लोगों को पीआर कहते हैं। कितने पीआर हैं? सारे सोशल मीडिया पे पीआर हैं, सारे सवाल पूछने वाले पीआर हैं, सारी जनता पीआर है।
खाली आप लोग पीआर नहीं तो ये अंधभक्त कौन हुआ? वो जिनको नॉर्मल ज़िंदगी पीआर वाली लगती है या फिर वो जो, जान दीजिए, मैं इस पचड़े में नहीं पड़ती। एनीवे शुरू करते हैं। तो आज कड़े सवाल पूछे गए, वापस एक बार राहुल और एली की दोस्ती पर सवाल पूछे गए। राहुल ने Nikki को भी नल्ली कहा था, ये ये बात अभिनव ने उठाई। इसके साथ साथ आज एक और चीज़ हुई जो राखी सावंत ने अभिनव और रुबीना को उनके पीठ पीछे कहा था, थोड़े गुस्से में नल्ला नल्ली हैं और वो बात सामने आई, जिसके बाद रुबीना को थोड़ा बुरा लगा और रुबीना कल के एपिसोड में भी उनसे दूरी बनाती हुई नजर आ रही हैं। हालांकि I would not, मुझे नहीं अच्छा लगा ये पूरा एंगल, क्योंकि रा, राखी ने बहुत नेगेटिवली नहीं कहा है और राखी ने पूरे शो में बहुत अच्छे से रुबीना को, अभिनव को सपोर्ट किया है और दिल से सपोर्ट किया है, नकली सपोर्ट नहीं किया, रियल सपोर्ट किया है। तो मुझे नहीं लगता कि रुबीना और अभिनव को उनका साथ छोड़ना चाहिए। पर हाँ, आ, सवाल है, सवाल तो चुभते हुए खेल में जो भी सवाल आएंगे उनका जवाब दिया जाएगा। हालांकि देबो को कवर अप किया सिद्धार्थ ने। वैसे देबो ने, देबो से सवाल पूछा सिद्धार्थ ने कि तुम्हारा चेहरे का रंग क्यों उड़ा हुआ है, और जैसे ही देबो ने कहा हाँ वो मेरा थोड़ा सा पता नहीं गला खराब था, मगर ये वीडियो मैंने सुबह ही बना दिया था कि Sidharth Shukla को देखते ही देबोलीना की नींद हराम हो गई, उनके चेहरे का रंग उड़ गया और वो स्ट्रेस में आ गए कि अब क्या होगा। हालांकि जैसा कि मैंने बताया था, Sidharth Shukla और देबोलीना की जो मीटू की बातें थी वो सेटल हो चुकी थी। तो वो Sidharth Shukla ने भी यहाँ पर एक उस पर पूर्ण विराम लगा दिया कि वो मुद्दे हो चुके हैं। साथ ही साथ उन्होंने Nikki को ये भी कहा कि ये सब मुद्दे जो हो चुके हैं उन्हें रिपीट ना करें क्योंकि जनता इनको देख चुकी है, आप नई चीज़ें लाएं। आज Sidharth Shukla ने ये भी कहा कि सीज़न 11 और 13 मोस्ट व्यूड सीज़न है। वैसे सीज़न 13 सबसे ज़्यादा नंबर 1 पर है और सीज़न 11 नंबर 2 पर है। आ, तो सीज़न 13 की चीज़ें अगर आप रिपीट करेंगे, जैसा कि मैंने कल अर्शी से सवाल पूछा था परसों, जो कल के एपिसोड में दिखाया गया, कि हम 11 में आपको देख चुके हैं, अगर आप वही मुद्दे आगे बढ़ाते हैं तो हमें कोई इंटरेस्ट नहीं होगा, क्योंकि प्लॉट अगर वही होगा तो भी क्यों देखेंगे हम, हम ये देख चुके हैं जो आप कर रहे हो। वही बात आज Sidharth Shukla ने कही कि Nikki आप वो मुद्दे मत उठाइए जो हो चुके हैं, नई बातें कुछ चाहिए। राहुल ने हालांकि बहुत सारी, बहुत सारे मुद्दे उठाए। उन्होंने कहा सवाल के जवाब में कि अभिनव ऐसा करता है, रुबीना के मुद्दे में आता है। जनता ने भी सवाल पूछे और जिसका अभिनव ने कहा कि भाई मेरी फैमिली है, वो मुद्दे उठा, उसके सामने कोई आएगा, मुझे लग गया कि वो इंटिमिडेट होने जा रहा है तो मैं बीच में रोकूंगा। That is by like natural instinct, मैं उसको रोक नहीं सकता। अगर मैं उसको रोकता हूँ तो वो अननेचुरल हो जाएगा, वो मतलब प्लांटेड होगा। मेरा एक नेचुरल इंस्टिंक्ट ये है कि भाई अगर चोट आती है तो आप रिएक्ट करते हो, रिफ्लेक्स करते हो।
उस पर Sidharth Shukla ने कहा कि Sidharth Shukla ने बहुत अच्छे समझा कर कहा, उन्होंने कहा कि आप गेम के इतने देर, इतने हफ्तों बाद पहुंचे हो जहां आपको पता है। पहले तो उन्होंने कहा कि कोई रुबीना को मारने या धक्का देने नहीं जा रहा, पर लेकिन इस घर में हम देखा तो है, होता तो है ऐसा। लेकिन सिद्धार्थ ने कहा कि आप, ये बहुत उन्होंने इम्पॉर्टेंट बात कही कि खेल के इतने हफ्तों के बाद आपको पता चल जाता है कि किसकी क्या लिमिट है, कोई कहाँ तक जाएगा, क्या करेगा। और आपको पता है कि कोई भी इनमें से ऐसा नहीं कि जो अभी जो इस सीज़न में है, ना राहुल ना एली, ये सब आसिफ और सिद्धार्थ थे ऐसे जो मतलब you know you know नल्ला नल्ला बोलते हुए भी वो दोनों भिड़ जाते थे एक दूसरे से। मगर इस सीज़न में कोई भी ऐसा नहीं है जो अपने खेल को दांव पर लगा इतना गटसी हो, हालांकि वो गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए, हम उसे अप्रिशिएट नहीं करना चाहेंगे, लेकिन इतनी हिम्मत भी किसी में नहीं है कि जो आ करके सामने इस तरह से आ, खड़ा हो और वो पुश करे या धक्का दे, उस वक्त खेल से बाहर निकल जाए, नहीं। तो सिद्धार्थ ने दो टूक शब्दों में कहा कि ऐसा इनडायरेक्टली कि अगर आपका ये गेम है तब तो अच्छा है, मगर अगर गेम नहीं है तो you have to think about it. Nikki को भी कहा you have to think about it. Sonali Phogat से उनके एंगल के बारे में पूछा, उसका उन्होंने जवाब दिया। रुबीना से पूछा, रुबीना ने बहुत अच्छे जवाब दिया सोनाली फोगाट के मुद्दे में कि किस तरह सोनाली फोगाट चाहे उनकी जो भी दोस्त हो, दोस्ती हो, तीन दोस्तों की बात करें, मगर उनका हर मुद्दा आकर रुबीना पर रुकता है। तो रुबीना, आपको ये बोलने की ज़रूरत नहीं है, इस घर में हर एक का मुद्दा आप पर ही आकर रुकता है और इसीलिए आप सुर्खियों में रहती हैं और जो आपके सवाल उठाते हैं उनसे लोग लोगों को बहुत जलन होती है और पीआर लगता है। वैसे मैं खुद रुबीना को बहुत ज़्यादा पसंद नहीं करती थी, एक दो हफ्तों में मुझे लगता था कि नहीं, इतनी कुछ खास गेम नहीं खेली, मगर जैसे गेम आगे बढ़ा, ये भी बात थी कोई और अच्छा स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट नहीं आया और रुबीना की पर्सनैलिटी सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनकर उभरी। आ, उनके कैरेक्टर में कंसिस्टेंसी थी, आ, एक स्थिरता थी, ठहराव था, ग्रेस था, स्ट्रेंथ थी, अपने मुद्दे पर कायम रहती थी। और जो रुबीना मुझे पहले हफ्ते में, सेकेंड हफ्ते में भी अच्छी नहीं लगी थी, वो रुबीना मुझे अच्छी लगने लगी। जबकि पिछले सीजन में सिद्धार्थ पहले दिन से अच्छा लगने लगा था, शहनाज शायद चौथे पांचवें दिन से अच्छी लगने लगी थी, क्योंकि शहनाज का मुझे देख के लगा कि यार ये बंदी एंटरटेन करेगी, ये बंदी जो है इस शो में जिसे हमें देखकर मज़ा आएगा। जैसे राखी सावंत है, शहनाज और राखी का कोई कंपैरिजन नहीं, दोनों अलग जॉनर के, अलग एज के, अलग स्टेज के, अलग पर्सनैलिटी के लोग हैं। लेकिन जो प्यार जैसे राखी है जो कंटेंट देती है तो अच्छा लगता है देखने में, वो सेम शहनाज, डेफिनेटली शहनाज बहुत क्यूट और बहुत प्रिटी और बहुत बड़ी स्टार है जो कि राखी भी है।
तो वो देखने में मज़ा आया। तो मुझे एक पहले हफ्ते के एंड में I knew कि ये दो जन का खेल मुझे अच्छा लग रहा है, मगर इस बार थोड़ा वक्त लगा मुझे। पहले मुझे राहुल का खेल अच्छा लगा, मुझे जैस्मिन पसंद थी, बहुत अच्छी लगती थी, जैस्मिन का लुक अच्छा लगता था। और मगर बाद में जब वो उनका दो पर्सनालिटीज़ दिखने लगी तो मुझे थोड़ा सा वो हुआ कि यार क्या है। राहुल मुझे अच्छा लगा। बाद में जब मैंने देखा कि राहुल सिर्फ रुबीना की गाड़ी में सवार हो रहा है तो वो वैसी पर्सनैलिटी नहीं जिसे आप बैंक कर सके। तो कुल मिलाकर के खैर <coughs> मुझे जो लोग नहीं समझना आते उनको मुझे सफाई देने की ज़रूरत नहीं, because I really don't care. जिनको मेरे व्यूज़ से फ़र्क पड़ता है वो सुनेंगे, जिनको नहीं फ़र्क पड़ता वो नहीं सुनेंगे। I mean हम कोई दूरदर्शन के ज़माने में तो है नहीं कि आपके पास एक ही चैनल आ रहा है आप वही देखें। तो आपकी जो चॉइस है और हम उसकी इज्जत करते हैं, डेफिनेटली करनी भी चाहिए। हम फ्री वर्ल्ड में है, आपको जिसका जिसके व्यूज़ पसंद है आप देख सकते हैं। लेकिन हाँ, सभी लोग अगर रुबीना को पसंद कर रहे हैं तो इस सीज़न में जितने कॉन्टेस्टेंट हैं उनमें से रुबीना स्टैंड आउट हो रही हैं, क्योंकि उनके स्टैंड्स जो हैं ओरिजिनल हैं, सब उन पे आके बैंग ऑन करते हैं, वो वन साइड होती हैं। पूरे सीज़न में हमने देखा है कि रुबीना एक साइड हुई है, सब लोग आकर उनके खिलाफ खड़े होते हैं। और ऐसा ही कॉन्टेस्टेंट तो जीतता है ना भाई, ऐसा ही कॉन्टेस्टेंट है जिसको लोग पसंद करते हैं। आप इतिहास खोल के देख लो बिग बॉस का, जिसके खिलाफ सब खड़े हुए हैं वही अंत में जीता है। मैं गलत कह रही हूँ? एनीवेज, आज के एपिसोड में बहुत सारे मुद्दे उठे। Nikki के प्रति सिद्धार्थ सॉफ्ट है, Nikki Nikki सिद्धार्थ को पसंद है, आ, उनका खेल पसंद है। शुरू में मुझे Nikki का खेल भी बहुत पसंद था, मगर बाद में Nikki कहीं चूक गई। आज सिद्धार्थ ने उनको भी आईना दिखाया, राहुल को तो बड़ा वाला आईना दिखा। राहुल को अगर हम बात करें तो आज उनको एकदम बड़ा आईना सिद्धार्थ ने और जनता ने दिखाया कि भाई अब जाग जाओ, अब वक्त जो है चार हफ्ते बचे हैं। ये सवाल पूछा कि मर्द की मर्द की क्या क्वालिटीज़ होती हैं और ऐसा कौन सा तीर जो अभिनव ने नहीं मारा तुमने मारा है। तो कहीं ना कहीं राहुल जो वेक सेंटेंसेस फेंकते थे अभिनव पर, अब उन्हें सोचना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि एक और लाइन सिद्धार्थ ने कही कि अली और राहुल की दोस्ती दोस्ती है, लेकिन जब Nikki और रुबीना की दोस्ती है तो वो कठपुतली है, क्यों ऐसा? एक बहुत जेन्युइन सवाल पूछा, क्योंकि चूंकि अब सामने वाला ग्रुप जो है अली और राहुल का वो स्ट्रांग है, बहुत सारे लोग हैं उसमें, तो वो सेंटेंसेस फेंकते हैं, लोगों के दिमाग में जहन में डालने की कोशिश करते हैं, क्योंकि राहुल, एली, अर्शी स्ट्रांग लोग हैं, इवन एजाज, ये लोग स्ट्रांग हेडेड लोग हैं, ये लोग मुद्दे बना करके उछाल के स्टैब्लिश कर देते हैं। तो वो बार बार Nikki को Nikki कठपुतली बन गई, कठपुतली बन रही है, या फिर देवो ने जैसे कहा कि वो आ, रुबीना के वोट्स का या वोट बैंक का इस्तेमाल कर रही है, तो वो मुद्दे वो स्टैब्लिश करने की कोशिश कर रहे थे। आ, अब जैसे कि मैंने कहा, अभिनव को इनडायरेक्टली सिद्धार्थ ने कहा कि आप रुबीना के मुद्दे में मत जाओ, वो खुद केपेबल हैं कि अपने मुद्दे वो संभाल पाएँ।
एली ने अपनी अंगूठी हर्ष के हाथों भेज दिया जैस्मिन को भेजने के लिए, वो एंगेजमेंट के तौर पर। तो ये एक इंटरेस्टिंग एंगल था और बहुत सारे और टास्क हुए। हाँ, रश्मि और सिद्धार्थ का जिक्र कैसे मैं नहीं कर सकती। जैसे रश्मि और जो इच्छा का किरदार करती थी वो दोनों जन वहाँ पर आए और दोनों मुझे बहुत, दोनों बहुत क्यूट लगते थे, बहुत ज़्यादा। अगर मैं कहूँ टेलीविज़न पे कुछ सीरियल जो मैंने सबसे ज़्यादा देखे हैं वक्त तक, उनमें से एक उतरन था। मुझे बहुत सीज़न तेरह जिन लोगों ने मेरा रिव्यू देखा है, शुरू में मुझे रश्मि बहुत अच्छी लगती थी क्योंकि रश्मि का फेस, मतलब उनके ऐसी एक्टर बहुत कम है टेलीविज़न में। रश्मि के चेहरे पर एक साथ <coughs> अगर आपने उतरन देखा हो, दस पाँच रिएक्शंस एक साथ आते हैं। और जिस तरह से अपने वो लिप्स का मूवमेंट करती थी, जिस तरह आंखों का, मतलब it was amazing. तो मैं उनकी बड़ी फ़ैन थी, उनकी भी और इच्छा किरदार करने वाली उन अदाकारा की भी, दोनों जन मुझे बहुत अच्छे लगते थे। तो आज वो दोनों आए, एक अच्छा इंटरेस्टिंग टास्क किया, पिंगा किया। लेकिन जब सिद्धार्थ और Rashmi, oh my god, Bigg Boss ने भी उनको सिर्फ दस सेकंड के लिए सामने हमने रखा और हाथ जोड़कर दोनों ने एक दूसरे को अभिवादन किया और उसके बाद रश्मि लोग बाहर निकल गए और सिद्धार्थ ने गेम कंटिन्यू किया। सोनाली फोगाट का इविक्शन हो गया, वो घर गई अपने। हालांकि निकलते निकलते सोनाली फोगाट बहुत स्वीट लग रही थी। मुझे ऐसा लगा कि एक महीने आए उन्होंने अपनी पूरी, अपना पूरा करियर, अपनी पूरी इज्जत, अपनी पूरी इमेज दांव पर लगा दी शो के लिए। पर अच्छी पहचान लेकर जा रही उन्होंने जो दो तीन चीज़ें की बिग बॉस के घर के अंदर आके लोग कैरिड अवे होकर ऐसे मुद्दे उठा लेते हैं क्योंकि उनको समझ में नहीं आता कि वो क्या करें। जो एक्टर्स हैं जो बिग बॉस को फॉलो करते हैं उनको पता है कैसे करना है, मगर जो एक्टर्स नहीं हैं वो कभी-कभी लॉस्ट हो जाते हैं, कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें कर देते हैं। शायद सोनाली फोगाट से ऐसा ही हुआ होगा, वो बाहर जाएंगी, आ, उनको खेल बाहर से देखेंगे तो उनको समझ में आएगा। हम सोशल मीडिया पर उनकी प्रतिक्रियाएं देखेंगे और उनका इंटरव्यू भी करेंगे। तो कुल मिला के आज का एपिसोड काफ़ी इंटरेस्टिंग रहा, काफ़ी मज़ा आया। मैं शॉर्ट रिव्यू कर रही हूँ क्योंकि आज मैंने पॉइंट्स लिखे नहीं और मेरे घर में गेस्ट आए हुए थे तो मैंने यूं ही टेलीविज़न पे देखा, जितना याद आया वो आपसे डिस्कस किया। I hope uh, कुछ मुद्दे कवर हुए होंगे ज़रूर, क्योंकि मैंने कहा रिव्यू ड्रॉप करने से बेहतर है कि मैं लेट ही एक छोटा रिव्यू ज़रूर करूँ। चलिए आपसे मुलाकात होगी कल, फिलहाल के लिए बस इतना ही।